हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस क्लास में हम मुद्रा से संबंधित कुछ multiple choice questions हैं। सबसे पहला जो आज का हमारा प्रश्न हम ले रहे हैं, परंपरागत विचारधारा मुद्रा के किस कार्य पे आधारित हैं? ठीक है, मुद्रा का अगर हम परंपरागत विचारधारा के अनुसार अर्थ देखें तो जो परंपरागत विचारधारा है वो एक तरह से क्या मानती थी कि जो मुद्रा है वो वस्तुओं का लेन देन करने के लिए ही प्रयोग की जाती हैं। तो यहाँ पे आपका जो करेक्ट आंसर वो कौन सा होना चाहिए? First option, medium of exchange. ठीक है, मुद्रा जो है वो विनिमय के माध्यम के रूप में प्रयोग की जाती है। अगला देखिए, मुद्रा की मांग की कौन सी विचारधारा मुद्रा के मूल्य संचय कार्य पे आधारित है? तो देखिए, परंपरागत विचारधारा में हमने देखा था कि मुद्रा जो है वो वस्तुओं का लेन देन करने के लिए प्रयोग की जा रही है, ठीक है, मीडियम ऑफ एक्सचेंज के रूप में। लेकिन आधुनिक विचारधारा जो है उसमें जो मुद्रा की मांग है उसमें मूल्य संचय को भी शामिल किया है, स्टोर ऑफ वैल्यू। तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा आधुनिक विचारधारा। अगला है, कीन्स के अनुसार मुद्रा की मांग का प्रमुख उद्देश्य होता है। ठीक है, प्रोफेसर कीन्स के अगर हम विचार देखें डिमांड फॉर मनी के बारे में, मुद्रा की मांग के बारे में, तो उन्होंने बताया था कि मुद्रा की जो मांग है वो तीन उद्देश्यों के लिए की जाती है। ठीक है, लोग क्या करते हैं, सबसे पहले अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए, अपने दैनिक जीवन में जो आवश्यकता होती है उन कार्यों को पूरा करने के लिए, लेन देन करने के लिए उनको मुद्रा की आवश्यकता होती है। सुरक्षा की दृष्टि से आकस्मिक कोई खर्चा हो जाए भविष्य में, ठीक है, जैसे कि दुर्घटना, बीमारी, तो इसके लिए भी लोग क्या करते हैं, मुद्रा को अपने पास में नकद रूप में रखना चाहते हैं। और बाजार में जो उतार चढ़ाव होते रहते हैं उनका फायदा उठाने के लिए भी मुद्रा की मांग की जाती है, जिसे हम मुद्रा की सट्टा मांग कहते हैं। तो कीन्स ने मुद्रा की मांग के तीन उद्देश्य बताए हैं, इसलिए यहाँ पे आपका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन फोर्थ, उपरोक्त सभी। अगला देखिए, करेंसी, मांग जमाएँ, डिमांड डिपॉजिट्स और अन्य जमाएँ, अदर डिपॉजिट्स के योग जो है, का योग जो होता है वो किसके बराबर होता है? तो मुद्रा पूर्ति की भारत के संदर्भ में चार अवधारणाएँ हैं। तो M1 का जो माप है, ठीक है, मुद्रा पूर्ति की M1 अवधारणा है वो किस पे आधारित है? करेंसी, मांग जमाओं और अन्य जमाओं के योग के बराबर होती है। तो यहाँ पे आपका आंसर कौन सा हो जाएगा? First option.
अगला देखिए, मुद्रा के चलन वेग को प्रभावित करने वाले तत्व हैं। ठीक है, मुद्रा का जो चलन वेग होता है मतलब एक निश्चित समय में मुद्रा की एक इकाई कितने लोगों के पास में या कितने लेन देन का वो काम करती है, उसको एक तरह से हम क्या कहते हैं, मतलब भुगतान के लिए कितनी बार वो भुगतान के लिए प्रयोग की जा रही हैं, एक बार प्रयोग की जा रही हैं या बार बार प्रयोग की जाती हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि जो मुद्रा है वो विनिमय के माध्यम के रूप में प्रयोग की जाती है और उसका जो भुगतान करने के लिए प्रयोग की जाती है वो एक निश्चित समयावधि में बार बार प्रयोग की जाती है। ठीक है, बार बार प्रयोग का मतलब कि मुद्रा की एक इकाई व्यक्तियों के द्वारा, फर्मों के द्वारा, ठीक है, लेन देन के लिए प्रयोग की जाती हैं। तो एक निश्चित समय में मुद्रा की एक इकाई कितने व्यक्तियों के द्वारा लेन देन के लिए प्रयोग की जाती है उसको हम क्या कहते हैं, मुद्रा का चलन वेग कहते हैं। तो मुद्रा का जो चलन वेग होता है वो किसी देश में मुद्रा की मात्रा से प्रभावित होता है। ठीक है, किसी देश में मुद्रा की मात्रा अधिक होगी तो वहां पे जो चलन वेग है वो एक तरह से क्या होगा, कम होगा। लोगों की उपभोग प्रवृत्ति हो गई है, ठीक है, उपभोग प्रवृत्ति अगर लोगों की कम है इसका मतलब जो चलन वेग है वो एक तरह से क्या होगा, कम होगा। फिर उधार सौदों में भुगतान की अवधि, ठीक है, लोग अगर लेन देन कर रहे हैं लेकिन उसमें वो जो सौदे हैं उनके क्या हैं, उधार हैं, तो उधार सौदों में भुगतान की अवधि कम है, इसका मतलब मुद्रा का चलन वेग क्या होगा, ज्यादा होगा। और लोग उधार अगर लंबे समय के लिए ले रहे हैं तो मुद्रा का जो चलन वेग है वो क्या होगा, कम होगा। तो ये तीनों तत्व मुद्रा के चलन वेग को प्रभावित करते हैं। ऑप्शन हमारा फोर्थ इसमें सही हो जाएगा। फिर अगला है संकीर्ण मुद्रा, नेरो मनी जो है वो किसको कहा जाता है? तो मुद्रा पूर्ति के जो चार माप हैं उसमें से M1 और M2 क्या है, संकीर्ण मुद्रा। लेकिन M1 को क्या कहा जाता है, नेरो मुद्रा, नेरो मनी, ठीक है, संकीर्ण मुद्रा कहा जाता है। और M3 जो है उसको विस्तृत मुद्रा कहते हैं, ब्रॉड मनी कहते हैं। तो अगला देखिए, डैश को M3 से दर्शाया जाता है। अभी मैंने कहा था कि जो ब्रॉड मनी है, विस्तृत मुद्रा है, वो किसको कहा जाता है, M3 को कहा जाता है। ठीक है, M3 जो होती है उसमें हम किसको सम्मिलित करते हैं, एक तो M1 को सम्मिलित किया जाता है। ठीक है, M1 में क्या किया जाता है, M1 में हम शामिल करते हैं लोगों के पास में जो करेंसी होती है, नोट और सिक्कों को सम्मिलित किया जाता है। बैंकों के पास में जो डिमांड डिपॉजिट होती है वो मांग जमाओं को सम्मिलित किया जाता है और अन्य जमाओं को सम्मिलित करते हैं हम M1 में। लेकिन इस M1 में अगर हम डाकघरों के पास में जो बचत जमाएं होती हैं उसको भी सम्मिलित कर देते हैं तो हमारे पास में कौन सी अवधारणा आ जाती है, M2 आ जाती है। और M1 में अगर हम बैंकों के पास में जो सावधि जमाएँ होती हैं उसको अगर जोड़ दे तो क्या आ जाता है? M3 आ जाता है। ठीक है, तो M3 को क्या कहा जाता है? विस्तृत मुद्रा, विस्तृत मुद्रा कहा जाता है। और वास्तविक देश, वास्तविक जीवन में अगर हम देखें तो किसी देश में जो राष्ट्रीय आय होती है उसको मापने के लिए भारत के संदर्भ में इसी का प्रयोग किया जाता है। विस्तृत मुद्रा जो M3 है उसी का रिजर्व बैंक के द्वारा प्रयोग किया जाता है। अगला है निम्नलिखित में से मुद्रा आपूर्ति का सर्वाधिक तरल माप। ठीक है, सर्वाधिक तरल माप कौन सा है? M1, M1, उसके बाद में M2, फिर M3 और फिर सबसे कम जो तरल है वो कौन सा है? M4। अगला है मुद्रा पूर्ति के परंपरागत दृष्टिकोण के अनुसार मुद्रा पूर्ति के घटक कौन से हैं? तो परंपरागत दृष्टिकोण में अगर हम देखें तो मुद्रा की पूर्ति में जो नोट और सिक्के होते हैं, तो नोट होती हैं पत्र मुद्रा, सिक्के होते हैं और मांग जमाओं को सम्मिलित किया जाता है। तो हमारा इसमें फोर्थ। अगला है आधुनिक दृष्टिकोण मुद्रा की पूर्ति में मुद्रा के साथ साथ में किसको सम्मिलित करता है? जो निकट मुद्राएँ होती हैं। ठीक है, ऑप्शन हमारा हो जाएगा इसमें फर्स्ट। अगला देखिए, भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा तरलता के आधार पर मुद्रा स्कंद को कितने भागों में बांटा गया है? ठीक है, तरलता के आधार पर अगर हम देखें कि किसमें तरलता कम होती है ज्यादा होती है, तो भारत में मुद्रा पूर्ति के जो चार माप हैं एक तरह से, ठीक है, M one, M two, M three, M four. तो यहाँ पे जो हमारा करेक्ट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? सेकंड ऑप्शन हो जाएगा कि जो मुद्रा स्टॉक को मापने के लिए तरलता के आधार पर चार माप प्रस्तुत किए गए हैं, M one, M two, M three और एम फोर। अगला देखिए, निम्नलिखित में से तरल मुद्रा कौन सी होती है? तो अभी हमने देखा था कि तरलता का जो गुण होता है सबसे ज्यादा किसमें होता है? M1 में, उसके बाद में M2 में, उसके बाद में M3, और सबसे कम तरल जो होती है वो कौन सी होती है? M4। अगला देखिए, विस्तृत मुद्रा कौन सी है? ठीक है, ब्रॉड मनी जो है वो किसको कहा जाता है? M3 को कहा जाता है। फिर है M2 किसके बराबर है? ठीक है, मुद्रा पूर्ति का M1 माप की अगर हम बात करें तो उसमें हम करेंसी, डिमांड डिपॉजिट को सम्मिलित करते हैं, अदर डिपॉजिट को भी सम्मिलित किया जाता है, लेकिन इनमें अगर हम डाकघरों की बचत जमाओं को सम्मिलित कर दें तो वो हमारा कौन सा कंसेप्ट बन जाएगा? M2। तो M1 के साथ साथ में डाकघरों की बचत जमाओं को सम्मिलित किया जाता है M2 में।
फिर अगला है M1 से M2, M3, M4 की ओर बढ़ने पर मुद्रा की जो तरलता है वो क्या होती है, घटती जाती है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना है। M1 जो होता है वो सबसे ज्यादा तरल माना जाता है, उसके बाद में M2, तो M1 से जैसे जैसे M2, M3, M4 की तरफ जाएगा तो मुद्रा की जो तरलता है वो घटती हुई जाती है। अगला है परंपरागत विचारधारा के अनुसार मुद्रा की मांग किसके लिए की जाती है? तो परंपरागत दृष्टिकोण में हमने देखा था कि मुद्रा की जो मांग है वो विनिमय के माध्यम के लिए की जाती है, ठीक है। विनिमय के माध्यम का मतलब क्या हो गया, वस्तुओं का क्रय विक्रय करने के लिए, वस्तुओं का लेन देन करने के लिए। और आधुनिक विचारधारा में मूल्य संचय को भी सम्मिलित किया गया है, तो यहाँ पे ऑप्शन हमारा फर्स्ट सही होगा। अगला है कीन्स के अनुसार मुद्रा की मांग का प्रमुख उद्देश्य है, ठीक है। अभी हमने किया था क्वेश्चन वापस डबल रिपीट हो गया है, उपरोक्त सभी, ठीक है। मुद्रा की जो मांग होती है वो लेन देन करने के लिए भी प्रयोग की जाती है, सुरक्षा दृष्टिकोण के लिए भी की जाती है, सट्टा मांग भी होती है। अगला है कौन सा जोड़ा सही नहीं है? तो देखिए M1 संकीर्ण मुद्रा है, बिल्कुल सही है। M3 को विस्तृत मुद्रा कहा जाता है, ये भी सही है। उसके बाद में अगर हम देखें तो M4 को निकट मुद्रा नहीं कहा जाता है और M2 को तरल मुद्रा भी नहीं कहा जाता है। फिर भी अगर हम देखें तो यहाँ पे आपका आंसर फोर्थ होना चाहिए, ठीक है। लेकिन M1 जो है उसको तरल मुद्रा कहा जाता है, तो इसमें थोड़ा कंफ्यूजन है कि कोई सा भी ऑप्शन इसमें सही नहीं होना चाहिए। अगला है मुद्रा का सामान्यतः अर्थ है, ठीक है। मुद्रा को जब हम परिभाषित करते हैं तो मुद्रा का जो अर्थ है वो इनमें से किससे लिया जाता है, ठीक है, जो किसी देश में करेंसी चलन में होती है, ठीक है, या अगर हम कहें कि किसी देश में लेन देन करने के लिए जो भी तरलता उपलब्ध होती है, ठीक है, उसको एक तरह से हम क्या कह सकते हैं, मुद्रा कह सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो आंसर है वो कौन सा होना चाहिए, ऑप्शन फोर्थ होना चाहिए, ठीक है। किसी भी देश में संपूर्ण जो तरल निधि होती है वो एक तरह से मुद्रा को दर्शाती है। अगला देखिए, भारत में मुद्रा पूर्ति की M2 माप से क्या आशय है? तो M2 माप का मतलब क्या हो गया, M1 के साथ साथ में डाकघरों की जो बचत जमाएं होती हैं, पोस्ट ऑफिस की बचत जमा को भी हम सम्मिलित करते हैं तो हमारा M2 माप आ जाएगा। M3 माप की अगर हम बात कर रहे हैं तो M3 में क्या होता है, M1 के साथ साथ में बैंकों के पास में जो समय जमाएं होती हैं उनको भी हम सम्मिलित करते हैं।
अगला है, चलन में मुद्रा के वेग का माप किया जाता है। ठीक है, चलन में मुद्रा का जो वेग है उसको मापने के लिए सामान्यतः हम क्या करते हैं, एक वर्ष का यूज करते हैं, लेकिन इसको अलग-अलग समयावधि में मापा जा सकता है, इसलिए हम कहते हैं कि समय की एक दी हुई अवधि में मुद्रा के चलन वेग को मापा जाता है। तो जो हमारा करेक्ट आंसर है वो इसमें कौन सा होना चाहिए, ऑप्शन फर्स्ट होना चाहिए।